जी हां, देश का सवाल में आप देख रहे हैं नेता महा ऐप का महापोल ओपिनियन सर्वे और मेरे साथ इस वक्त जुड़ चुके हैं BJP के प्रवक्ता सुदेश वर्मा। जब मैंने उनसे जानकारी ली कि आपको आने में देरी हो गई, हमारे दो सवाल हो चुके हैं, तो उन्होंने जवाब दिया कि सड़क पर बहुत जाम था। सड़क पर क्यों जाम है यह आपको भी पता है और मुझको भी पता है। आखिर ये जाम उड़ जाता तो शायद आप देर से ना आते। पहला सवाल था कि क्या मोदी की ताबड़तोड़ रैलियां गेम चेंजर साबित होंगी, और दूसरा ये कि Arvind Kejriwal की लोकप्रियता के सामने कोई और दूसरा चेहरा ना होना यह आप लोगों के लिए नुकसान साबित दिखाई देता है।
ये चुनाव हार जीत ये बहुत फर्क नहीं पड़ता। आपने देखा कि झारखंड में हारे, इसके पहले महाराष्ट्र में अच्छा किए, ये तो लगा रहता है चुनाव, ये तो राजनीति का ये नियम है।
लेकिन सारी BJP को आपने लगा दिया,
लेकिन नहीं, लेकिन जितनी बड़ी बात प्रधानमंत्री ने कही है उस पर सोचने की आवश्यकता है कि क्या कुछ लोग, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने बोला है कि आपका इनकन्वीनियंस दूसरे को नहीं होना चाहिए, आप कोई अगर करते हैं तो उसके डेजिग्नेटेड स्पॉट में जाकर आप करिए। यहाँ पर आप पब्लिक प्रॉपर्टी को कब्जा कर लिए हैं, उसके बाद लोगों को इनकन्वीनियंस कर रहे हैं, और ये अब तो साफ लग रहा है।
लेकिन आप नहीं उठा रहे हैं सुदेश जी।
देखिए, कांग्रेस के नेता वहाँ गए, सभी लोग गए वहाँ जाके भड़काए उन लोगों को। ये एक कॉन्स्पिरेसी है देश को डिस्टेबलाइज करने के लिए। ये ये बताइए, इत्तेफादा में होता था, आपको पता है, आप इतिहास के विद्यार्थी भी रहे हैं।
जी, संयोग, संयोग और प्रयोग की बात यही हो रही थी जो प्रधानमंत्री ने भी की है।
क्यों महिलाओं को और महिलाओं को और बच्चों को आप फ्रंट में ले आइए और कायरों की तरह आप पीछे चले जाइए।
सुदेश जी, सुदेश जी, मुझे लगातार और भी सवाल है और मेरे दूसरे मेहमानों पर भी आना है।
जी।
आशीष रंजन, छोटा सा जवाब दूसरे सर जो नतीजे आए थे आंकड़ों के, उस पर कि क्या Arvind Kejriwal की लोकप्रियता के सामने दूसरे चेहरों का ना होना उनके लिए नुकसान है?
BJP के लिए डेफिनेटली नुकसान है। और ऐसे भी देखिए इस इस सवाल को कि पोस्ट नाइन्टीज़ के पॉलिटिक्स में हर स्टेट में लीडर का फेस जो होता है चुनाव में काफ़ी मायने रखता है। नेशनल लेवल पे मोदी जी के बाद 2014 के बाद वो हुआ।
कांग्रेस, आशीष,
बिल्कुल कांग्रेस के कांग्रेस तो इस गेम में नहीं है, दिल्ली के इलेक्शंस में कांग्रेस का गेम नहीं है। और मुझे ऐसा लगता है और मुझे लगता है कि कांग्रेस के वोट 2015 के असेंबली इलेक्शन से भी शायद कम हो जाए।
निशांत जी पहले ही कह चुके हैं जो मिल जाएगा हम उसमें संतुष्ट जी। आशीष, मैं आऊंगा आपके पास क्योंकि तीसरा सवाल भी है। Arvind जी, Arvind की लोकप्रियता क्या इतनी ज्यादा है कि दूसरे दल कोई चेहरा सामने उतारना नहीं चाह रहे?
लोकप्रियता कम है, ज़्यादा है नहीं, लेकिन वही एकमात्र चेहरा है। असली चीज़ ये है, बाकी किसी ने सामने किया ही नहीं। और BJP जिस चेहरे को लेके तीन साल से प्रयोग कर रही थी, तो वो गुड़ खाए गुलगुले से परहेज वाला हाल है कि पुरबिया वोट चाहिए लेकिन पुरबिया कैंडिडेट नहीं दे सकते।
जी जी
तो अगर इस तरह की दुविधा रही तो उनको क्यों बनाया गया और क्यों अब तक रखा गया है, और अगर रखा गया था तो उनको आगे क्यों नहीं किया गया?
जी
क्योंकि कम से कम अगर पूरब का वोट ही उनके नाम पे आ जाता तो BJP की स्थिति काफ़ी बढ़िया होती, क्योंकि उसका पुराना वोट जो मानते हैं हम सब लोग कि बनिया और पंजाबी।
जी जी Arvind जी, Arvind जी, मैं आपके पास, हमें तीसरा सवाल भी लेना है।
क्या दिल्ली में नेताओं के भड़काऊ बयान से BJP को फायदा पहुंचेगा? जी हां, तमाम बयान जो आ रहे हैं उसके तहत हां में लोगों ने कहा है चौंतीस दशमलव चौंतीस फीसदी लोग कह रहे हैं हां, और नहीं में जो कह रहे हैं, जी हां, सर्वे के तहत जिन लोगों से बात हुई उनमें नहीं कहने वाले पैंसठ दशमलव छियासठ फीसदी लोग कहते हैं कि नहीं। सर्वे सैंपल रहा है उनचास हजार चार सौ पचासी लोगों का। जी हां, सीधे तौर पर अरविंद जी ये दिखाई दे रहा है कि नफरत, जहरीले बयान काम नहीं आएंगे। अरविंद
नहीं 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 नहीं, काम नहीं आएंगे, नहीं काम आ रहे हैं। अगर 30% अरविंद के साथ है, के रहने पे है और यहाँ 34 हो गया है और पीएम के बयान पे उनचालीस हो गया है, तो ये बताता है कि काम आ रहा है। और BJP अगर ये कर रही है तो ये बेकार नहीं कर रही है, किसी गलती से नहीं हो जा रहा है, ये सोची समझी रणनीति है और उसका लाभ उसको होता वहाँ दिखाई दे रहा है। अब नतीजे में ये कितना कन्वर्ट होगा, तब तक चीज़ें क्या होंगी। जैसे उस दिन गोली जिस दिन चली है, मुझे लगा कि उस गोली चलने के बाद ग्राफ नीचे जाना चाहिए, लेकिन ये ग्राफ अगर अभी अभी चौंतीस पे है।
जी, जी बढ़ रहा है। सुदेश वर्मा, ये आपको फायदा पहुंचाता दिख रहा है अरविंद जी के मुताबिक। आपकी ये नफरत की बातें, जिस तरह से भड़काऊ बातें सामने आ रही हैं, गोली की बात को भी लेकर कई अंदेशे लगाए जा रहे हैं, इसका कोई प्रमाण नहीं।
देखिए ये सब देखिए ये सब ये सब देखिए मनीष जी, आपको पता है कि फ़ायदा हो नुकसान हो, ये सब राजनीतिक विश्लेषज्ञों का काम है, ये हमारा काम वो नहीं है। जब हम दो सीट पर थे तब भी हम वही बात करते थे जो आज कर रहे हैं। मजबूत राष्ट्र को बनाने की बात करेंगे, जो भी बात करेगा भारत के टुकड़े करने की हम बर्दाश्त नहीं कर सकते। हार जीत की बात दूसरी है, हम सही मुद्दों पर भारत को मजबूत बनाना चाहते हैं और जो भी आवाज़ आएगी भारत के खिलाफ हम उसके खिलाफ खड़े दिखेंगे आपको।
जी, आप दिल्ली बदलने की बात कर रहे हैं। डॉक्टर अजय कुमार, इन दिनों इन दिनों आपके तमाम बड़े नेता ने चुप्पी साध रखी है और शायद उसका आपको फायदा हो जाए।
नहीं, दिक्कत क्या है कि हम लोग ने जो हमेशा कहा है कि कोई भी सरकार अगर आप वोट देंगे तो वो काम पर होनी चाहिए, तो इसमें जो कोई कंफ्यूजन नहीं है। और इससे पहले एक वक्ता कह रहे थे कि ये भड़काऊ भाषण से जो है BJP को फायदा पहुंचा दिया जा रहा है, वो एकदम गलत है। आप बताइएगा कि आपके घर में पत्नी, बच्चे लोग कोई चाहता है कि कोई गोली मारो, हत्या कर दो, मारो, पीटो? इस देश में जो है कि कोई भी परिवार ऐसे बातें को पसंद नहीं करता है। अगर आपको जो है, और इस आंकड़े के अनुसार उसके मत, अगर इस आंकड़े के अनुसार है तो फिर सत्तर प्रतिशत अरविंद केजरीवाल जी के पक्ष में है।
जी डॉक्टर अजय कुमार, आप बने रहिए, हमारे और चार सवाल बाकी है।
आप, आप देख लीजिएगा कि जो
डॉक्टर कुमार, हमारे चार सवाल और बाकी है। निशांत जी, मुझे आपसे भी पूछना है, अरविंद जी आपके भी पास आऊंगा। अब वक्त है एक छोटे से ब्रेक का। Shaheen Bagh तेरा, Shaheen Bagh मेरा, इसी को लेकर उलझी है दिल्ली की सियासत। एक छोटे से ब्रेक के बाद नेता ऐप का ये महा ओपिनियन पोल सर्वे लगातार जारी है।
एक बार फिर इस महा ओपिनियन नेता ऐप के महा Opinion Poll सर्वे में आपका स्वागत है। जी हां, हम लगातार अभी तक तीन सवाल पूछ चुके हैं कि आखिर सर्वे में जो लोगों की राय थी वो आपको बताई। क्या चौथा सवाल, जी हां, क्या Shaheen Bagh मुद्दे से BJP को फायदा होगा? हां में लोग कहते हैं छप्पन दशमलव बयालीस प्रतिशत लोग कहते हैं हां, नहीं कहने वालों में तिरालीस दशमलव अठारह फीसदी लोग कहते हैं नहीं। सर्वे सैंपल जो रहा, यानी कि जिन लोगों तक पहुंचने की कोशिश की, वो सत्तावन हजार सात सौ छह लोगों तक पहुंचकर ये नतीजे और ये आंकड़े सामने आए हैं। जी हां, Shaheen Bagh, Shaheen Bagh दिल्ली सियासत का सबसे बड़ा बाग जिसको लेकर कि सेंटर ऑफ अट्रैक्शन बन चुका है। सुदेश वर्मा, Shaheen Bagh सबसे बड़ा मुद्दा और इससे आपको फायदा होता दिखाई दे रहा है।
देखिए, फ़ायदा होगा नुकसान होगा नहीं मालूम, लेकिन Shaheen Bagh देश का मुद्दा है कि कैसे कुछ चंद लोग, जिसको हम मोहल्ला क्राउड बोल सकते हैं, आकर उसके बाद वो कैसे हाईजैक करने का प्रयास करते हैं सिस्टम को। ये बोलते हैं कॉन्स्टिट्यूशन बचाएंगे, पार्लियामेंट के खिलाफ हैं, सुप्रीम कोर्ट के खिलाफ हैं, ये क्या कॉन्स्टिट्यूशन बचाएंगे? और उसके खिलाफ निश्चित ही है कि जनता गुस्सा होगी, क्योंकि यही तरीका नहीं है डेमोक्रेसी में, ये मोबोक्रेसी है।
संविधान बचाने को लेकर सुदेश जी सीधे तौर पर अगर रास्ता खाली करा लेते आप तो ये मसला इतना लंबा चलता ही नहीं, पचास दिन से ज्यादा हो रहा है।
तो कंसेंसस बना लीजिए,
लेकिन दिल्ली पुलिस, दिल्ली पुलिस को जो हक है, दिल्ली पुलिस को कानून के दायरे में ये अदालत ने भी कहा है, तो क्यों नहीं हो रहा?
देखिए कंसेंसस
निशांत वर्मा, आपका जवाब।
देखिए, अगर ये निकल के आता है कि Shaheen Bagh मुद्दे Shaheen Bagh मुद्दे से अगर भाजपा को फायदा हो रहा है, ये अगर जवाब आ रहा है ना, तो थोड़ा आउटर दिल्ली में जहाँ पे ये लोग मोबिलाइज कर पाएंगे, हाँ मुझे लग रहा है कि वहाँ दो चार सीटों का फ़ायदा इनको हो सकता है।
कंसेंसस बना लीजिए, महिलाएं और बच्चे भी वहां पर हैं, इस बात का ध्यान रखिएगा।
ओवरऑल मैं समझता हूँ कि इससे इनकी जो तीन सीटें हालिया हैं वो सात आठ सीटें या नौ सीटें तक चली जाएंगी, उससे ज़्यादा इनको कोई फ़ायदा नहीं होगा।
निशांत वर्मा, एक छोटा जवाब, एक छोटा जवाब तीसरे वाले पे मैंने आपसे नहीं पूछा था।
लेकिन ये गलत ट्रेंड है, लेकिन ये बहुत गलत ट्रेंड है,
नफरत और जहरीले बोल जो है वो भी काम करते दिखाई दे रहे हैं, आपसे मैं वो जवाब नहीं ले पाया था।
गलत ट्रेंड है ना। अगर काम कर रहा है तो गलत ट्रेंड है, क्योंकि अगर ये ट्रेंड शुरू हो गया तो फिर मोदी साहब को हटाने के लिए फिर क्या बोली चलेगी?
निशांत जी, आपके बोल को भी जनता जानती है, आप जिस अंदाज में कहते बोलते
मैं बोलूं
क्या बोली चलेगी?
हैं ये।
मैं बोलूं मनीष जी, मनीष जी
क्या सरकारें गिराने के लिए बोली चलेगी या गोली चलेगी?
जी सुदेश जी, छोटा सा जवाब, फिर मुझे
याद
ये
दूसरे मेहमानों के पास जाना।
रखिए,
नया ट्रेंड है, वाह।
सुदेश जी,
याद रखिए 2007 के असेंबली चुनाव गुजरात में मौत का सौदागर किसने किसको बोला था?
याद रखिए वर्मा जी, साफ बता रहा हूं मैं आपको, अगर बोली नहीं और गोली से अगर सरकारें गिरनी है तो आप तैयार रहिएगा।
यहां तो लोग बोल रहे हैं गोली मारो, गद्दारों को गोली मारने की
जी जी जी, मुझे
ये ट्रेंड आपने
बात लोग कर रहे हैं,
दूसरे मेहमानों के
शुरू किया,
लोग बोल रहे हैं गोली मारो, लोग गुस्सा हैं।
पास जाना है। सुदेश जी, सुदेश जी, सुदेश जी, सुदेश जी, बोली और गोली यही काम करती दिख रही है इस चुनाव में, काम पर बात नहीं हो रही।
नया ट्रेंड है, वाह वाह, तैयार रहिएगा
डॉक्टर अजय कुमार, डॉक्टर अजय
गद्दार
भाजपा।
कुमार, Shaheen Bagh से आपने कन्नी काटी है।
गद्दार गद्दार, गद्दार को बहुत स्ट्रिक्टली डील करना चाहिए।
डॉक्टर कुमार, आपने Shaheen Bagh से कन्नी काटी है और इसका आपको हल्का सा नुकसान होता दिखाई दे रहा है।
गद्दार के लिए कोई सिंपैथी नहीं है हमारे पास।
नहीं नहीं, देखिए एक चीज है, हम तो हमेशा कहते हैं कि हम सिर्फ विकास और काम पर बात करेंगे। ये दिल्ली Shaheen Bagh को हटाना तो दिल्ली पुलिस का काम है। इसका मतलब है कि अमित शाह जी जो है दिल्ली के लिए इस देश के सबसे नकारा गृह मंत्री साबित हो गए हैं, क्योंकि अगर आप जो है रोड को खाली नहीं कर सकते हैं तो आप नहीं, आप, आप आपके अंडर है ना, तो दिक्कत क्या है कि अमित शाह जी बोलने दीजिए सुदेश जी, ये अमित शाह जी का साजिश है, ये भाजपा का साजिश है, आप खाली करो, आपके पास दिल्ली पुलिस है, हमसे परमिशन आप थोड़ी लेते हैं, आप, आप हमसे परमिशन मांग रहे हैं क्या?
आप आप जाके समर्थन दीजिए Shaheen Bagh में और हमको बोलिए कि आप हटा क्यों नहीं रहे ये डबल स्टैंडर्ड कैसे चलेगा डॉक्टर अजय कुमार? आप जाके वहां समर्थन दीजिए कि हम Shaheen Bagh के साथ हैं और बोलिए कि अमित शाह जी क्यों नहीं हटा रहे हैं। ये डबल स्टैंडर्ड क्यों कंडेम करिए पहले आप, कंडेम करिए पहले आप Shaheen Bagh को, बोलिए कि वो लोग गलत कार्य कर रहे हैं और फिर बोलिए कि सरकार क्यों नहीं काम कर रही है, तब आपकी बात में दम होगा।
ये भाजपा का साजिश है, दिल्ली की जनता समझ रही है, क्योंकि ये जानबूझ के नहीं खाली कर रहे हैं, ये जानबूझ के खाली नहीं कर रहे हैं, नहीं तो अगर परेशानी है तो खाली करें।
तो आप बोलिए कि खाली करवाइए इसको, गलत है ये एजिटेशन, अगर गलत एजिटेशन है जाके बताइए लोगों को,
हम बोलते हैं कि परेशानी हो रही है, हमने हमेशा कहा है कि आप जो है
सुदेश जी,
क्यों
लोकतांत्रिक तरीके से जो है
सुदेश जी, सुदेश
नहीं बता रहे हैं?
प्रदर्शन कीजिए, लोकतांत्रिक तरीके से प्रदर्शन कीजिए, अगर किसी को तकलीफ होता है तो हटाइए।
जी, सुदेश जी, डॉक्टर कुमार, डॉक्टर अजय, डॉक्टर अजय, मैंने ब्रेक के पहले कहा था कि आखिर दिल्ली की सियासत में,
सुदेश जी इतना परेशान क्यों हो रहे हैं अमित शाह जी का नाम लेकर के परेशान,
पॉलिटिक्स ऑफ कन्वीनियंस मत करिए, राष्ट्र का मुद्दा है ये, राष्ट्र का।
दिल्ली चुनाव में Shaheen Bagh तेरा, Shaheen Bagh मेरा, इसी को लेकर दिल्ली में सियासत उलझी हुई है और लोग भ्रम में हैं कि आखिर ये सियासत जो कामों की बात होनी चाहिए, जैसा Arvind मोहन ने भी कहा था कि आखिर काम कहीं गुम से हो गया।
इतने परेशान मत होइए अमित शाह जी के नाम लेकर के, छटपटाने लगते हैं। सच्चाई है, सच्चाई जो है आपको बर्दाश्त नहीं हो पा रही है।
आशीष रंजन, क्या दिल्ली में इस तरह के Shaheen Bagh को लेकर जो बातें सामने आई और जो आंकड़े सामने आ रहे हैं, आपको लगता है कि इससे BJP को लाभ होता दिखाई दे रहा है?
देखिए, इससे लाभ हुआ है, लेकिन इसमें दो बातें हैं। पहली बात यह है कि एक देखा जाता है बेस वोट कितना और, और फ्लोटिंग वोट कितना है। BJP का वोट जो बेस वोट है 32% के आसपास है। इसमें एक दूसरा सवाल ये बनता है कि क्या ये लोग जो कह रहे हैं कि फायदा होगा वो लोग BJP को वोट दे देंगे? अगर ऐसा हुआ तो डेफिनेटली BJP का बात फायदा होगा।
आशीष, मैं आपके पास आऊंगा क्योंकि लगातार हमारे पास एक के बाद एक सवाल है। Arvind जी, छोटा सा जवाब, Shaheen Bagh BJP को फायदा देगा?
निश्चित रूप से। और Arvind Kejriwal और आपको अगर ये भ्रम था कि वो शुतुरमुर्ग की तरह रेत में सिर घुसा लेंगे और Shaheen Bagh को सिर्फ एक ट्रैफिक की समस्या मान लेंगे और अमित शाह के भरोसे छोड़ देंगे, तो उसका यही नतीजा होना था।
जी जी Arvind जी, अगला सवाल।
अमित शाह ने इसको एक मुद्दा बना लिया और उस पर BJP चढ़ रही है।
जी जी, Neta App Maha Opinion Poll सर्वे का पांचवा सवाल, क्या दिल्ली में मुफ्त बिजली पानी से आम आदमी पार्टी को फायदा पहुंचेगा? हां कहने वाले 80 फीसदी लोगों ने कहा है हां, और नहीं में 20 प्रतिशत लोगों ने कहा है नहीं। सर्वे सैंपल साइज जो रहा है साठ हजार चार सौ बत्तीस लोग। जी हां, बिजली पानी, बिजली पानी जिसको लेकर आप अपना झंडा बुलंद किए हुए हैं, उससे यह लगता है कि सीधे तौर पर आम आदमी पार्टी को फायदा हो रहा है। सुदेश जी, आप लाख चीख पुकार मचा लें कि हम फ्री की बातें नहीं करते, लेकिन Arvind Kejriwal सीधे तौर पर कहते हैं कि तेरा तुझको अर्पण, तुझसे कमाया तुझे दे दिया। सुदेश जी,
ऐसा कुछ भी नहीं। आप एक बात बताइए, रैशनली सोचने की बात है कि आप चूंकि दिल्ली में सिर्फ रहे हैं एक बार, आप सिर्फ दिल्ली के बारे में सोच सकते हैं, लेकिन आपको देश के बारे में सोचना पड़ेगा। अगर हर राज्य में यही किया जा सकता है तो फिर बिजली उत्पादन ही नहीं होगा, सब लोग हम लोग एंशिएंट एज में चले जाएंगे।
लेकिन देश के दूसरे राज्य।
एंशिएंट एज में चले जाएंगे।
नुकसान में है, देश के दूसरे राज्य कर्ज में डूबे हैं। दिल्ली के जो आंकड़े सामने
दिल्ली में इसलिए
क्या देश के बारे में
आए सुदेश जी, वो
नहीं होगी, इसलिए नहीं कि
यार, देश तो सबसे कमजोर हो गया
फायदे में दिख रहा है वो राज्य।
इसलिए नहीं कि इन्होंने पैसा अर्जित कर लिया है, इनको जीएसटी से बहुत पैसा मिला है, उसको स्पेंड कर सकते थे डेवलपमेंट में, लेकिन नहीं किए।
आर्थिक स्थिति में सुदेश जी, सबसे कमजोर लोकतंत्र, ट्रांसपेरेंसी में सबसे कमजोर,
जी
हकीकत ये है
सबसे कमजोर हो गया देश, आर्थिक स्थिति
सुदेश जी, मैं आपके पास आऊंगा। निशांत जी, निशांत जी,
देखिए
कमजोर, कुपोषण में कमजोर।
फायदा होता दिख रहा है सीधे तौर पर, और
तो
कल
आपने भी अपने
आप बताइएगा कि
जब बिजली नहीं होगी
घोषणा पत्र में इसी
देश कमजोर हो रहा है भाजपा के
तो एंशिएंट उम्र,
परिपाटी को आगे
जो है
एंशिएंट
बढ़ने की भी बात
चलते।
एज में जाएंगे,
कही है कि हम इसको बढ़ाएंगे।
देखिए
झुग्गियों में रहेंगे
अरे आप
मनीष जी, एक बात तो बहुत साफ है
आराम से।
जर्नलिस्ट जो प्रेस फ्रीडम सबसे कमजोर।
कि दिल्ली के परिप्रेक्ष्य में मैंने पहले भी कहा कि इमोशंस पे वोटिंग नहीं होती है और ये जो फ्रीबीज
अरे मनीष जी, आप लोग को जो है सबसे ज्यादा खतरा है भाजपा से।
नहीं नहीं, अजय कुमार
एक ट्रांसपेरेंसी
हैं ये middle middle
झारखंड के, झारखंड के लोगों को
इंटरनेशनल ने
class, lower
क्यों नहीं
कहा कि प्रेस फ्रीडम भी
middle class को बहुत भाता
प्रेस करते गए?
खत्म हो गया, कुपोषण भी बढ़ गया, गरीबी भी बढ़ गई, और ये देश के बारे में बोलते हैं लगातार जो घटना घट रही है।
है। तो ये बात तो है। देखिए ना, अभी भाजपा वाले भी फ्री फ्री करने लगे। कहाँ तो गडकरी साहब कह रहे थे फोकट में कुछ नहीं देगा, फोकट से कुछ नहीं होगा, और अब ये खुद फोकट फोकट करने लगे।
जी निशांत जी, निशांत जी, निशांत जी, डॉक्टर कुमार, डॉक्टर अजय कुमार, आपको बिजली पानी फायदा पहुंचाता दिख रहा है?
देखिए भारतीय जनता पार्टी जो है,
झारखंड के लोगों को क्यों नहीं दिया आपने बिजली पानी फ्री? वहां भी तो लड़ाई किए थे।
अरे सुदेश जी, दो झारखंड के लोग, आप भी झारखंड से आते हैं, अजय भी,
नहीं, दिक्कत है क्या है ना, दिक्कत क्या है,
नहीं नहीं, वहां क्यों नहीं, इसलिए इससे पूछ रहे हैं
आप, आप ये झारखंड चुनाव पर सर्वे
दिक्कत क्या
कि वहां
नहीं है।
है मनीष जी, उत्तर
के लोगों को क्यों नहीं किया आपने?
सुदेश जी, झारखंड चुनाव पर सर्वे नहीं है।
प्रदेश में जो है वहां पर रोगी सरकार है, योगी नहीं रोगी, आठ रुपए पर यूनिट।
डॉक्टर अजय, डॉक्टर अजय जी, जी Arvind जी, आपको लगता है बिजली पानी सबसे बड़ा गेम चेंजर है, ना कि रैलियां?
हाँ, उ, उ, उत्तर प्रदेश में रोगी सरकार है, आठ रुपए प्रति यूनिट है। यहां पर फ्री है।
BJP वाले खुद वोट दे रहे हैं, ये आम आदमी कोई
रहा है अभी तक, लेकिन BJP जिस तरह से इसके पैरेलल अपना डिस्कोर्स बढ़ा रही है और वो चढ़ रहा है, इसमें मुझे खतरा दिख रहा है।
लगातार जो बच्चे मर रहे हैं गोरखपुर में, दिल्ली में जो है सबसे अच्छा स्वास्थ्य है पूरे भारत में, शिक्षा में सबसे अच्छे हैं। तो आप बताइएगा ना कि ये क्या BJP मॉडल है भाई साहब, बच्चे मरेंगे, स्वास्थ्य नहीं होगा, और सिर्फ भगवान के नाम पर वोट बटोरो।
और खतरे से भी ज़्यादा BJP के लिए एक पॉसिबिलिटी दिख रही है कि जिस BJP को हम लोग फाइट में नहीं मान रहे थे वो स्ट्रांगली फाइट में आ रही है।
जी, BJP फाइट में आ रही है, ये भी आप मानते हैं, लेकिन बिजली पानी जो है वो आपके लिए रीढ़ की हड्डी है, ये
भगवान के नाम पर शर्म आनी चाहिए। भगवान का काम है इंसान का सेवा करना, बच्चे का सेवा करना।
है,
कहेंगे आप?
लोगों को फ्री नहीं, लोगों को 24 घंटे चाहिए।
लेकिन ये फाइनली जितवा देगी, ये अभी भी भरोसे से नहीं रिजल्ट आने, क्योंकि कम्युनल पैशन मुल्क में और राष्ट्रवाद पहले भी रिजल्ट BJP के हक में कर चुका, तो कोई दिल्ली उससे बाहर मुल्क से नहीं है।
नहीं,
और अगर Shaheen Bagh के बहाने कम्युनल पैशन फिर एक बार चढ़ाया गया और लड़के इस लेवल पे आ गए हैं कि जाके अब वहाँ अटैक कर रहे हैं
जी जी
कांग्रेस वालों से
हथियारों से, तो वो।
Arvind जी, Arvind जी, छठा सवाल भी आ गया। जी हां, इस महापोल ओपिनियन सर्वे में BJP आपकी रस्साकशी के बीच क्या कांग्रेस दिल्ली की चुनावी लड़ाई से बाहर है? हां में लोगों ने कहा है चौरासी दशमलव बासठ प्रतिशत लोगों ने कहा हां, नहीं कहने वाले लोगों में पंद्रह दशमलव अड़तीस फीसदी लोगों ने कहा नहीं। सैंपल सर्वे जो रहा है, हालांकि जितने लोगों तक हमने पहुंचने की कोशिश की इन आंकड़ों के लिए, वो थे अड़तालीस हजार नौ सौ आठ लोग। जी हां, कांग्रेस रन में नहीं। निशांत वर्मा, अच्छी खबर नहीं।
मैं तो यही तो आपसे कहा था कि अगर प्रोग्राम की शुरुआत में कि भाई चार पांच सीटें तो मुझे साफ आती दिखती हैं इसके अंदर, और अगर ये परसेंटेज जो नहीं का दिखा रहा है पंद्रह पॉइंट आठ, पंद्रह पॉइंट चार, तो ये उतनी ही सीटें कन्वर्ट करता है, तो इसी को तो राइज कह रहे हैं। तो रेस में सरकार बनाने में तो मैं भी नहीं कह रहा हूँ कि वो कोई सरकार बना लेंगी, लेकिन जो राइज है वो यही परसेंटेज है, पाँच छः सीटें जो आ रही हैं, अगर आप इसका परसेंटेज निकालेंगे सेवेंटी का, वही आ रहा है जो मैंने आपसे कहा।
जी। जी सुदेश वर्मा, सुदेश वर्मा, कांग्रेस कहीं रन में दिखाई नहीं दे रही।
देखिए, कांग्रेस कभी कभी कांग्रेस बहुत स्ट्रांग हुई करती थी शीला दीक्षित जी के नेतृत्व में तीन बार इन्होंने सरकार बनाया। अब ये हद से कांग्रेस का हो गया, हर जगह यही होने वाला है कि आप मेन पोजीशन से एक छोटे पार्टी की हैसियत में रह जाएंगे और किसी न किसी एलाई के साथ आपको जाना पड़ेगा।
जी Arvind जी, Arvind जी, कांग्रेस पूरे रन से बाहर है, केक वॉक दे दिया आप।
लोकसभा चुनाव में पार्टी दूसरे नंबर पे आ गई थी, लेकिन उसके बाद से खुद अपनी लड़ाइयों में इस किस्म से उलझी रही, नेता प्रोजेक्शन से लेके उसका इतिहास अच्छा है, उसके पास अच्छे कैंडिडेट हैं, लेकिन न लीडरशिप है न लड़ने की कोई इच्छा दिखाई दे रही है। तो इसलिए उसमें, और जब दो ऐसे लोग हैं जो पाँचों साल चुनाव ही के मोड में हैं, Arvind Kejriwal भी और नरेंद्र मोदी भी, और दिल्ली दोनों के लिए नाक का सवाल है, तो वैसे में कांग्रेस इस इतने व्यवहार से और इतने इस नज़रिए से तो कहीं लड़ाई में आ नहीं सकती।
जी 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 आशीष, दस सेकंड में आपका जवाब।
जी बिल्कुल, देखिए आप ट्रेंड को देखिए तो हर जगह आजकल क्या हो रहा है, बाइपोलर इलेक्शन हो रहा है, तो तीसरी जो भी पार्टियां हैं चाहे बड़ी, वो साइडलाइन होते जाती है। दूसरी चीज़ बस प-, दस सेकंड और लूंगा, जो पिछला वाला आपका सवाल है, बिजली, सड़क, पानी और स्वास्थ्य और एजुकेशन की जो बात आता है, वो डेफिनेटली आम आदमी पार्टी को दिल्ली में फायदे पहुंचा रही है।
आशीष, आशीष, हमारा अभी एक सवाल और बाकी है, हमारा अभी एक सवाल और बाकी है और मुझे लेना एक छोटा सा ब्रेक। जी हाँ, छोटे से ब्रेक के बाद Neta App Maha Opinion Poll सर्वे लगातार जारी है। एक छोटे से ब्रेक के बाद फिर आपका एक बार स्वागत है। क्या केजरीवाल को आतंकी कहना, जी है, ये हमारा सातवां और आखिरी सवाल है Neta App Maha Opinion Poll सर्वे का। क्या Arvind Kejriwal को आतंकी कहना BJP को नुकसान पहुंचाएगा? हां कहने वाले लोगों में उनहत्तर दशमलव सतहत्तर प्रतिशत लोगों ने कहा हां, नहीं कहने वालों में तीस दशमलव तेईस प्रतिशत लोगों ने कहा नहीं। सैंपल सर्वे जो रहा है, जिन लोगों तक हमने पहुंचा है वो है चौपन हजार आठ सौ बत्तीस लोगों के बीच पहुंचकर आपके टेलीविजन स्क्रीन पर ये जो आंकड़े आप देख रहे हैं, उनहत्तर दशमलव सतहत्तर प्रतिशत लोगों ने कहा हां। जी हां, सुदेश वर्मा, जुबानी जंग, जुबानी तीर, जुबानी बतौलेबाजी आपको नुकसान पहुंचाती भी दिख रही है,
जो व्यक्ति अपने राजनीतिक स्वार्थ के लिए आतंकवाद के खिलाफ नहीं बोल पाता है, जो आतंकी लोग हैं जिन्होंने ये किया है Shaheen Bagh, जो लोग पीछे से कर रहे हैं, पीएफआई का पैसा है वहां पर, पिकनिक हो रहा है, ये कोई एजिटेशन नहीं है ये।
तो खुफिया एजेंसियां क्या कर रही हैं?
और उसके बाद भी आप बोलने की हिम्मत नहीं कर रहे हैं। जब आपको लगा कि
नहीं, ये दिल बीच
जी
आज, जब आपको आज लगा कि
दिल बीच दिल्ली में और होम
जी
आपका
मिनिस्टर के
जी सुदेश जी, सुदेश जी, हम आखिरी पड़ाव में हैं।
समर्थन खिसक रहा है और लोग गुस्सा हैं, तो आप नैरेटिव बदल रहे हैं।
Arvind जी, Arvind जी, निशांत जी आ रहा हूं आपके पास।
नहीं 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 बी, बीच दिल्ली में और होम मिनिस्टर के नज़र के सामने
ये तो खुद अपने आप को एनार्किस्ट बोले थे भाई।
सामने
और फिर भी कुछ कर नहीं पा रहे हैं, और लौ और लौह पुरुष हैं और पता नहीं देश के सबसे ताकतवर आदमी।
कर नहीं पा रहे हैं निहत्थे आप। जी, और पीओके लाने की बात हो रही है।
हाँ, तो आप जब कर देंगे तो आप यही बात आपका दोहराया जाएगा।
निशांत वर्मा, निशांत वर्मा
जब कर देंगे तो कर देंगे तो इसी बात को दोहराइएगा मनीष जी।
देखिए, मेरी खाली एक इल्तिजा है सुदेश वर्मा जी से, संबित पात्रा जी से, मोदी जी से, देश के किसी भी नागरिक को आप टेररिस्ट मत बोलिए, ये खुद की गद्दारी का एक निशान होता है, ऐसा ना बोलिए।
टेररिस्ट का समर्थन आप करिए तो आपको क्या
गद
जी हाँ जी हाँ, मुझे मुझे एक छोटा सा ब्रेक लेना है।
बोला जाएगा? टेररिस्ट को जो पैसा देगा, समर्थन देगा, क्या बोला जाएगा?
सुदेश जी, सुदेश जी, सुदेश जी, मुझे एक छोटा सा ब्रेक लेना है। निशांत वर्मा, अरविंद मोहन, डॉक्टर अजय कुमार, आशीष रंजन लगातार बने हुए। अब वक्त है एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद ये महा ओपिनियन पोल सर्वे जारी है। आपने देखा Neta App Maha Opinion Poll सर्वे के सात सवाल जिस पर जनता का मूड क्या है। मेरे साथ मौजूद पैनलिस्ट के मन की बात, आखिर उनके मन में क्या है इन आंकड़ों के बाद। सबसे पहले सुदेश जी, बहुत छोटे छोटे जवाब।
देखिए ना, केजरीवाल जी ने कार्य किया है पाँच साल में, कॉस्मेटिक चेंजेस किया है, एक बवाल किया है कि हमने बहुत काम किया है, और न तो ये भारत के संप्रभुता के लिए, सिक्योरिटी के लिए और मजबूती के लिए खड़े हैं।
जी जी जी, निशांत जी, निशांत जी, सुदेश जी, निशांत जी,
भाजपा भाजपा के बहुत बुरे हाल होने वाले हैं दिल्ली में, इसलिए इतना
ये आपकी चाहत है,
जी जी, डॉक्टर अजय कुमार,
खिसियानापन हो रहा है। याद रखिए।
एक तरफा चाहत है ये।
डॉक्टर अजय कुमार, आंकड़ों पर आपका छोटा जवाब।
देखिए, मैं अब तो जिस तरह से ये लोग गाली गलौज कर रहे हैं, दिल्ली की जनता इनको कभी माफ नहीं करेगी। अगर मुश्किल से इनके
जी, बहुत बहुत धन्यवाद अरविंद
ये तो
जितने भी विधायक
जी।
जनता ने किया है, हमने
अरविंद जी, अरविंद जी,
हैं ऑटो।
कहाँ किया है?
छोटा जवाब।
BJP ने केजरीवाल और मुसलमानों के बीच दरार डालने की एक स्ट्रेटजी चली है, अगर वो सफल हुई तो फिर BJP का ग्राफ ऊपर होगा।
जी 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 जी, आशीष, आशीष छोटा जवाब।
देखिए, लीडर और स्टेट वर्सेस नेशनल के डिबेट में केजरीवाल के जो पार्टी है उनको फायदा होगा।
जी जी, बहुत बहुत धन्यवाद आशीष, बहुत बहुत धन्यवाद। तो आपने देखा India News का सबसे बड़ा, जी हां, सबसे बड़ा महा ओपिनियन पोल सर्वे और उसके आंकड़ों को आपने देखा, समझा। दिल्ली के चुनाव काम बनाम राष्ट्रवाद दिखाई देते हैं। देश का सवाल में आप लोग जुड़े, बहुत बहुत धन्यवाद। दिन भर की खबरों के पिटारे को लेकर आएंगे मेरे सहयोगी रोहित पुनेठा, आंख कान खोल के। नमस्कार, आपका पसंदीदा डिबेट शो देश का सवाल लेकर हाजिर हूं। मैं हूं मनीष अवस्थी। जी हां, दिल्ली के दंगल में आखिर कौन मारेगा बाजी? जी हां, आज इस पर नेता ऐप का महा ओपिनियन पोल हम लेकर आए हैं। इसका फैसला होने में कुछ ही दिन बचे हैं। आठ फरवरी को मतदान है और ग्यारह फरवरी को फैसला आएगा कि आखिर दिल्ली के दंगल में कौन जीतेगा। लेकिन उससे पहले India News Neta App लेकर आया है देश का सबसे बड़ा सर्वे। अब आखिरी वक्त में प्रधानमंत्री मोदी भी दंगल में उतर गए हैं। उन्होंने दिल्ली के कड़कड़डूमा में एक बड़ी रैली की। उन्होंने विकास के नाम पर दिल्ली वालों से बदलाव की अपील की। India News Neta App के साथ लेकर आया है सबसे बड़ा सर्वे। हमने दिल्ली की जनता के बीच नेता ऐप के जरिए किया है एक विश्वसनीय और सच्चा पोल। क्या है इस पोल के नतीजे, ये बताने के लिए मैं हाजिर हूं। जी आज के पोल में हमने पूछा कि क्या आखिरी वक्त में प्रधानमंत्री मोदी की रैली दिल्ली में गेम चेंजर साबित होगी? हमने पूछा कि क्या दिल्ली में केजरीवाल को आतंकी कहने से BJP को नुकसान होगा? ऐसे ही तमाम सवालों पर हम जनता की राय से आपको रूबरू कराएँगे। हर सवाल एक एक कर जवाब में मैं आपके सामने लाऊँगा। साथ ही यह भी बताऊँगा कि हर सवाल के लिए हमने कितने लोगों से बात की। हमारे साथ राजनीतिक क्षेत्र से जुड़े लोग हैं, वरिष्ठ पत्रकार भी हैं। आखिर क्या आखिरी वक्त में मोदी की रैली BJP के लिए गेम चेंजर साबित होगी? इस पर लोगों का क्या कहना है आपको दिखाएँगे। लेकिन पहले आप देखिए कि कड़कड़डूमा रैली में प्रधानमंत्री मोदी ने नागरिकता कानून से लेकर एक एक मुद्दों पर कैसे केजरीवाल और कांग्रेस पर वार किया और जामिया Shaheen Bagh के प्रदर्शन को संयोग नहीं प्रयोग बताया। सुनिए प्रधानमंत्री मोदी की रैली के वो अंश।
साथियों, सीलमपुर हो, जामिया हो या फिर Shaheen Bagh, बीते कई दिनों से सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल को लेकर प्रदर्शन हुए। क्या ये प्रदर्शन सिर्फ एक संयोग है? जी नहीं, ये संयोग नहीं, ये एक प्रयोग है। इसके पीछे राजनीति का एक ऐसा डिजाइन है जो राष्ट्र के सौहार्द को खंडित करने के इरादे रखता है। ये सिर्फ एक कानून का विरोध होता तो सरकार के तमाम आश्वासनों के बाद ये समाप्त हो जाना चाहिए था, लेकिन आम आदमी पार्टी और कांग्रेस राजनीति का खेल खेल रहे हैं और वो सारी बातें अब उजागर हो चुकी है। संविधान और तिरंगे को सामने रखते हुए ज्ञान बांटा जा रहा है और असली साजिश से ध्यान हटाया जा रहा है।
तो आपने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को सुना। आखिर दिल्ली के दिल में क्या है? जी हां, इस तरह की रैली क्या दिल्ली के दिल में जो है, दिल्ली के रहने वाले लोगों के दिमाग में जो है, क्या उसको बदल पाएँगी? तो हमारा पहला सवाल सर्वे का है, क्या आखिरी वक्त में मोदी की रैली BJP के लिए गेम चेंजर साबित होगी? हां में उनचालीस दशमलव दो फीसदी लोगों ने कहा है हां, और नहीं में साठ फीसदी अंठानवे प्रतिशत लोगों ने कहा है नहीं। सर्वे सैंपल के मुताबिक जो सर्वे सैंपल रहा है वो इक्यावन हजार सात सौ अड़सठ लोगों के बीच हुआ है ये सर्वे। जी हां, Neta App Poll का ये महा ओपिनियन पोल, इस पर हम जवाब लेंगे। जी हां, आखिर क्या सोचते हैं लोग? हमारे साथ पैनल में मौजूद अलग अलग पार्टी के वो नेता हैं आपके टेलीविजन स्क्रीन पर। जी हां, मेरे साथ इससे पहले कि मैं सबका तारुफ कराऊं, मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं निशांत वर्मा। जी हां, इनकी तेज तर्रार और बेबाक बातचीत से आप वाकिफ हैं। आप कांग्रेस के समर्थक हैं, आपकी भूमिका हमेशा कांग्रेस के आसपास दिखाई देती है। मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं वो जाना पहचाना चिर परिचित वरिष्ठ पत्रकार के रूप में चेहरा, जिनको आप लिखते पढ़ते देखते सुनते आए होंगे, ऐसे अरविंद मोहन मेरे साथ हैं स्टूडियो में। आशीष रंजन जी आप सेफोलॉजिस्ट हैं। आप आखिर इन आंकड़ों के पीछे क्या ये जो बातें सामने आ रही हैं जिस पर सर्वे हुआ है, इसको देखकर आपको क्या लगता है, ये अपने विचार बताएंगे। मेरे साथ आम आदमी पार्टी के प्रवक्ता डॉक्टर अजय कुमार भी जुड़ चुके हैं, जो बताएंगे कि आखिर इस तरह की रैली, ताबड़तोड़ रैलियां जो BJP कर रही है, जो बड़े बड़े राज्यों में प्रधानमंत्री ने इतनी रैलियां नहीं की, वो दिल्ली की सत्तर सीटों के लिए आखिर BJP ने कैसे ताकत झोंकी है और क्या उससे आपके जो चांसेस हैं, आपके लिए जो चुनौतियां हैं, क्या वो खड़ी होती जा रही है, इस पर हम बात करेंगे। सबसे पहला सवाल निशांत वर्मा, आपने जो आंकड़े देखे, क्या ये रैली गेम चेंजर साबित होगी?
बड़े इंटरेस्टिंग आंकड़े हैं। अगर 60% लोग कह रहे हैं कि गेट गेम चेंजर नहीं होगी, क्योंकि दिल्ली का मूड जो है वो तो बहुत समय से सेट हो चुका है। दिल्ली का मूड ऑलरेडी हम देख चुके हैं कि राष्ट्रवाद और हिंदू मुसलमान वाली बातों पे नहीं चलने वाला। 1977 से लेकर के मनीष जी अब तक जितने भी इलेक्शन हुए, दिल्ली एक ऐसा एरिया रहा, ऐसा राज्य रहा कि जिसने कभी भी इमोशंस पे वोटिंग नहीं करी, हमेशा काम की बदौलत करी। आप याद करिए कांग्रेस पार्टी तीन तीन बार से भी ज़्यादा बार इसके ऊपर शीला दीक्षित 15 साल इस पे सीएम रही, काम की बदौलत। आज जो भी दिल्ली का नक्शा आप देख पा रहे हैं, जो उठाव है वो ठीक है कांग्रेस पार्टी के समय में हुआ, और आज की तारीख में आम आदमी पार्टी जो है उसके ऊपर वाइट वॉश कर रही।
जी जी
लेकिन भारतीय जनता पार्टी में नरेंद्र मोदी जी की खास बात अगर करी जाए, स्टार प्रचारक, प्रधानमंत्री नहीं, स्टार प्रचारक मोदी जी जिन जिन राज्यों में जाकर के अपना स्टार प्रचार करते हैं वो राज्य उनके हाथों से जा रहे हैं और ये भी जा रहा है, आएगा।
जी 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 निशांत जी, मैं आऊंगा, मेरे साथ और भी पैनलिस्ट है। डॉक्टर अजय कुमार, प्रधानमंत्री की आज से ताबड़तोड़ रैलियां, एक तरह से यह कहा जाए कि BJP के वो तमाम बड़े नेता पूरी ताकत झोंक रहे हैं, गली गली नुक्कड़ नुक्कड़ पहुंचकर पूरी मेहनत और अपना पसीना बहा रहे हैं। आपको लगता है कि ये रैली कहीं आपके जो पूरे दमखम के साथ आने की बातें जो अलग अलग सर्वे में आ रही थी उसको धूमिल करती दिखाई दे रही है? डॉक्टर अजय कुमार।
देखिए मनीष जी, मनीष जी पहली बात यह है कि अगर कोई एक रैली से चुनाव की हार जीत तय हो जाती तो फिर तो फिर तो ये नेता लोग यही करते हैं। दिल्ली की जनता ने मन बना लिया है, आम आदमी पार्टी और अरविंद केजरीवाल जी के नेतृत्व में जो है सब लोग वोट देंगे। और ये स्पष्ट है, आप चले जाइएगा इनके समर्थक को छोड़ करके दिल्ली की पब्लिक ने ये मन बना लिया है, पब्लिक हमारे साथ में है। और जो ऐतिहासिक काम जो पिछले पांच साल में जो हुआ है, शिक्षा में, पानी में, बिजली में, तीर्थ यात्रा में और जितने भी स्वास्थ्य में, तो उससे जो आम जनता, मध्य वर्ग और गरीब लोग जो है, उसमें ऐतिहासिक परिवर्तन आ गया है। एक आंकड़े के अनुसार तो हर परिवार करीब करीब साठ हजार रुपए साल सालाना बचा रहा है बिजली और पानी और बस फ्री ट्रांसपोर्ट और दवाई और इलाज के चलते। तो ऐसी सरकार है जो इस प्रदेश के आम जनता के समस्या का समाधान करने के लिए पूरी ईमानदारी से धरातल पर उतरी है। आप अनऑथराइज कॉलोनी का देख लीजिए ना, आठ हजार करोड़ खर्च हुआ है अनऑथराइज कॉलोनी में पांच साल में। आप देख लीजिएगा कि 1800 अनऑथराइज कॉलोनी में तो बारह सौ, तेरह सौ से ऊपर जो है सुएज लाइन से जोड़ दिया पहली बार।
डॉक्टर अजय कुमार, अजय जी, डॉक्टर साहब, डॉक्टर साहब एक तरफ प्रधानमंत्री हैं, जी हाँ, दिल्ली के चुनाव में प्रधानमंत्री बनाम Arvind Kejriwal है, तो आप समझिए कि जो BJP का नारा है, पहले देश बदला है अब दिल्ली बदलेगा।
तो प्रधानमंत्री प्रधा, अरे तो प्रधानमंत्री जी मुख्यमंत्री बनने के इतने इच्छुक क्यों हैं? आप बताइएगा कि चेहरा कौन है इधर? प्रधानमंत्री जी मोदी जी इतना जो है परेशान क्यों है दिल्ली के मुख्यमंत्री बनने के लिए? हम तो हमेशा कह रहे हैं इनके पास चेहरा ही नहीं है। आप प्रधानमंत्री जी थोड़ी मुख्यमंत्री बनेंगे, वो तो प्रधानमंत्री है ना।
जी, इसका जवाब डॉक्टर कुमार, इसका जवाब अभी BJP प्रवक्ता नहीं जुड़ पाए हैं, मैं उनसे पूछूंगा।
और दूसरी बात है, दूसरी बात है कि काम पर देखिए,
डॉक्टर कुमार, इसका जवाब मैं पूछूंगा आशीष रंजन, जो सर्वे में जो आंकड़ा और जो प्रतिशत सामने आ रहा है, आशीष आपको क्या लगता है कि इस तरह की ताबड़तोड़ रैलियां प्रधानमंत्री जब करना शुरू कर दी हैं और लगातार देश भर से जहां जहां BJP के कार्यकर्ता हैं, आज सुबह मैं जहाज में आ रहा था और लगातार BJP के इतने सारे नेता आ रहे थे दिल्ली की ओर, तो मैंने पूछ लिया कि आखिर आप दिल्ली क्या चुनाव के लिए, तो उनमें से सभी लोगों ने ये जवाब दिया, जी हाँ, पार्टी को मजबूत करना है।
क्योंकि BJP का प्रवक्ता नहीं जुड़ने का बहुत सारे कारण है।
आशीष,
अच्छा, एक छोटा सा सवाल है, ये जो सर्वे हुए हैं, सैंपल तो काफ़ी बड़ा है, ये सर्वे फ़ोन कॉल के थ्रू हुए हैं या डायरेक्ट लोगों से बातचीत करके?
इसमें जो हुआ है लोगों से बातचीत कर कर हुआ है जी, डायरेक्ट।
मतलब डायरेक्ट उनसे बातचीत करके। अगर ये आंकड़े हैं और इतना बड़ा सैंपल है तो ये अपने आप में बड़ा सिग्निफिकेंस है, लेकिन इसके दो मायने हैं। ए, जो दिल्ली का मोड जो कह रहे हैं कि 61% की नहीं चेंज होगा, इसके हम एक पॉजिटिव आम आदमी पार्टी के फेवर में ये देख सकते हैं कि कि प्राइम मिनिस्टर के स्पीच के बावजूद जो लोग स्टेट के इलेक्शन को और सेंट्रल के इलेक्शन को अलग अलग कर रहे हैं। और यही जो दूसरा पहलू है जो BJP के नेगेटिव भी नहीं जाता, क्योंकि कुछ लोग तुरंत जोड़ देते हैं क्या मोदी जी की या प्राइम मिनिस्टर की पॉपुलैरिटी कम हो रही है, वो दरअसल है नहीं, क्योंकि लोग जो है क्लियर कट डिस्टिंक्शन कर रहे हैं कि स्टेट का इलेक्शन क्या है और और, और देश का इलेक्शन क्या है। तो बुझे, जो हमें समझ में आती है सर्वे से और वैसे भी देखें कि एक कुछ पिछले कुछ समय से क्लियर कट ट्रेंड है लोगों को कि देश में कौन उनको चाहिए लीड करने वाला और स्टेट में कौन चाहिए लीड करने वाला।
जी जी। आशीष, मैं आप, आपके पास दोबारा फिर से आऊंगा, चूंकि ये पहला सवाल था और हमारे विश्लेषक अरविंद मोहन जी भी बैठे हुए हैं। अरविंद जी, प्रधानमंत्री ने जो रैली में कहा है वो साफ तौर पर ये दिखाई देता है कि Shaheen Bagh दिल्ली चुनाव के लिए एक प्रयोगशाला है।
निश्चित रूप से, और Shaheen Bagh, Shaheen Bagh में लोग किसी मुद्दे को लेके बैठे हैं, ये उनकी बातचीत से कहीं नहीं लगा। इसका मतलब कि वो अभी भी इस प्रयोग को ही चलाने वाले हैं। वो कोई नागरिकता कानून को लेके जो लोगों की आशंका है और जिसके लिए लोग वहाँ बैठे हैं, उनके साथ किसी किस्म का डायलॉग करना और किसी किस्म से समस्या सुलझाने में उनकी रुचि नहीं। उनकी रुचि टुकड़ा टुकड़ा गैंग, उनकी रुचि वो प्रयोग है और संयोग नहीं प्रयोग है और इसी तरह की बातें करने में है। लेकिन वो मामला नहीं है। असली चिंता मुझे इस आंकड़े से हो रही है। ये उनचालीस परसेंट का आंकड़ा काफ़ी ज़्यादा है, कम नहीं है। जब चुनाव शुरू हुआ था तो हम सब लोगों को लग रहा था कि BJP कहीं फाइट में नहीं है। BJP के पास न नेता हैं, न सोशल ग्रुप्स उसके पुराने इंटैक्ट दिख रहे हैं, न उसके कैंडिडेट ढंग से आए, न उनको सीएम का चेहरा सामने दिखाई दिया। उनके सोशल ग्रुप्स में Arvind Kejriwal सेंधमारी कर रहे हैं, जो बनिया वोटों के लिए ख़ास तौर पे लग रहा था कि वो शिफ्ट हो जाएंगे उस तरफ।
जी
तो उस हिसाब से उनचालीस परसेंट काफ़ी ज़्यादा है, कम नहीं है। और मुझे लग रहा है कि ये जो तीन चार पाँच दिन से नाटक चल रहा है, जिसमें कभी Shaheen Bagh में गोली चल रही है, <laughs> कभी Shaheen Bagh को कोई और अड्डा बताया जा रहा है, ये जो एक कंपेन चला है Shaheen Bagh सेंट्रिक, जिसमें दिल्ली का डेवलपमेंट और गवर्नमेंट का परफॉर्मेंस उसको गुम करके इसको आगे किया गया है, उससे ये बढ़ रहा है।
जी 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 वो गुम हो गया है। जी जी
और अगर ये रफ्तार है तो मुझे लग रहा है कि चुनाव आते आते कहीं BJP फाइट में ना आ जाए, जो फाइट में नहीं दिख रही थी।
जी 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 जी। अरविंद जी, गोली और बोली यही चल रही है दिल्ली के चुनाव में जो आमतौर पर देखा जा रहा है। आइए अब हम अपने दूसरे सवाल की ओर चलते हैं। Neta App Maha Opinion Poll के सर्वे में जब दिल्ली के लोगों से दूसरा सवाल पूछा गया, दिल्ली में केजरीवाल के मुकाबले किसी चेहरे का ना होना बाकी पार्टियों को नुकसान पहुंचाएगा क्या, तो लोगों का जवाब है हां में सत्तर दशमलव संतानवे प्रतिशत लोगों ने कहा हां और नहीं में उनतीस दशमलव तीन फीसदी लोगों ने कहा नहीं। सर्वे सैंपल जो रहा है वो इकसठ हजार तीन सौ उनतीस लोगों के बीच रहा है। निशांत वर्मा, आपका अपना कोई चेहरा नहीं, आपका है ना, आपका मैं आपकी व्यक्तिगत बात नहीं कर रहा, जिस पार्टी के आप समर्थन के समर्थक के रूप में सामने आते हैं, कोई चेहरा नहीं आपको नुकसान पहुंचाएगा और आप तो रन में ही दिखाई नहीं दे रहे निशांत जी।
नहीं, आ, पहली बात तो अगर इकसठ हज़ार ज़्यादा से ज़्यादा लोगों ने ये कहा है कि केजरीवाल के चेहरा होने की वजह से उनको फ़ायदा है और दूसरी पार्टियों को नुकसान है, तो नुकसान तो सिर्फ BJP को है, कांग्रेस तो सिर्फ रिवाइवल पे है।
अच्छा, यानी आप मान बैठे हैं कि हम रन में ही हैं।
मान नहीं बैठे, हकीकत तो ये है कांग्रेस तो जीरो पे है ना, तो यहाँ से उसको खाली रिवाइव करना है। BJP को नुकसान है क्योंकि उनके कुछ खास नंबर थे नहीं और जो वो बनाना चाहते थे सरकार, उसकी जगह ये हो रही है दरकार कि भाई लोग चेहरा मांग रहे हैं। तो कांग्रेस का रिवाइवल है, चाहे छोटा होगा या बड़ा होगा वो नहीं पता, वो इस समय मैं अंदाज नहीं लगा सकता।
अच्छा, जितने आ जाए वो हमारा फायदा, आप इसी में खुश होंगे।
रिवाइवल का मतलब क्या होता है? रिवाइवल का मतलब यही होता है कि अगर मान लीजिए कि कोई कहे कि ऐसे माहौल में जहां प्रधानमंत्री हल्ला मचा रहे हैं, केजरीवाल अपने झूठे वादों के नाम पे भी ये दिखा रहे हैं कि हमने इतना काम किया, चलिए लहर होगी नहीं होगी वो तो ग्यारह तारीख को पता चलेगा, लेकिन अगर इसमें ज़ीरो से जितना भी आगे बढ़ेगा उसको आगे बढ़ना ही कहेगा।
जी जी, आपका फायदा है। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। डॉक्टर अजय कुमार, आपके लिए एक राहत की खबर कि Arvind Kejriwal का ही चेहरा जो है आपको हो सकता है दोबारा फिर ताज पहना सकता है। डॉक्टर कुमार,
देखिए, राहत की बात ही नहीं है यहाँ हो रही है। देखिए मनीष जी, यहाँ पर राहत की बात नहीं हो रही है, यहाँ पर जो है दिल्ली के जनता काम पर वोट दे रही है। और आपने देखा होगा कि सच में एक ऐतिहासिक काम हुआ है। हम जो है, हम लोग जो है 140 करोड़ का जो, जो सपोर्ट हम देते हैं महिला लोग को बस में, डीटीसी के बस के जो किराए को खत्म करने के लिए, दूसरी तरफ हमारे भारतीय जनता पार्टी के समर्थक लोग 190 करोड़ के प्लेन खरीदते हैं
एक नई डीटीसी बस नहीं उतारी आपने।
यहां पर निशांत वर्मा है, वो उनका एक सवाल है आपसे, कितनी डीटीसी की नई बसें उतारी निशांत वर्मा?
गुजरात में अपने मुख्यमंत्री के लिए। तो ये फाइट तो यही है कि आप बता दीजिएगा कि
देखिए डॉक्टर साहब से दो तीन सवाल हैं छोटे छोटे। आपने कितनी नई डीटीसी की बस उतारी पाँच साल में? आपने कितने कैमरे का वादा किया, कितने लगे? आपने कितने स्कूल बनाने का वादा किया? कमरे मत बताइएगा, स्कूल बताइएगा। आप ऐसी मुद्दों की बात करिए ना। आपने, मैं मोहल्ला क्लिनिक की बात भी नहीं करूंगा, चलो छोड़ दीजिए, ये तीन तो बता दीजिए।
छोटा सा जवाब डॉक्टर कुमार, मेरे साथ और भी पैनलिस्ट हैं उनको भी जोड़ना है।
तब मुद्दे पर तब तब एक मिनट, एक मिनट,
डॉक्टर कुमार, छोटा सा जवाब निशांत जी के उस पर।
नहीं नहीं तो नहीं नहीं, देखिए एक चीज है, हमने 25 नए स्कूल बनाए हैं, 20,000 क्लासरूम बनाए हैं। और निशांत जी को बोलूंगा कि एमसीडी ने कितने स्कूल बंद किए? सर्दी के मौसम में हमारे बच्चे को जो है फर्श, फर्श पर बिठा रहे हैं ये लोग, और, और दवाई के डिस्पेंसरियां बंद हो रही है।
सर नई डीटीसी बस कितनी उतारी इतना बता दीजिए ना, खाली आंकड़ा बता दीजिए।
हम एक 450 मोहल्ला क्लिनिक बनाए, 1000 तक ले जाएंगे।
शीला दीक्षित की चलाई एक एक गाड़ी चल रही है आज तक, आपने एक गाड़ी नहीं उतारी, पता है ना, एक गाड़ी नहीं उतारी आपने।
तो आप देख लीजिएगा, एक तरफ जो है, एक तरफ अब डीटीसी, आप बताइए ना कि डीटीसी बस में किसी महिला से पूछ लीजिए निशांत जी, आप दिल्ली के जनता
आपसे सवाल ये नहीं था, आप मोदी जी मत
देखिए
से तो पूछ
बनिए,
देखिए किसने क्या
लीजिए, आप बस में तो चल
आप
किया
जाइए ना,
मोदी जी मत बनिए।
क्या नहीं किया। निशांत जी,
मैंने एक सवाल किया
बस में चले जाइए। आप बताइए
निशांत जी,
था, बहुत छोटा
ना 15 साल
निशांत
सा था।
एमसीडी का क्या स्थिति
जी, कुछ ही कुछ ही दिनों का वक्त बाकी है।
मनीष जी, इतना छोटा सवाल मैंने आज तक नहीं किया, मैं दोबारा करना चाहता हूं, पांच सेकंड ब्रेक के बाद ये जवाब दे दें कि नई डीटीसी।
जी हाँ जी हाँ, मुझे एक छोटा सा ब्रेक लेना है। निशांत जी, मुझे अपेक्षा थी कि आज आपकी जो शांति है, आपकी जो शांति है आखिर कुछ कहती है, क्योंकि आगे बड़ा तूफान आने वाला है। जी हाँ, वक्त है एक छोटे से ब्रेक का। हम ये भी पूछेंगे अरविंद जी से, आशीष रंजन से कि आखिर Arvind Kejriwal का चेहरा ही वो जादुई छड़ी के रूप में आपको काम आएगा क्या, एक छोटे से इंतजार के बाद।